कि सद्गुरु क्लासेज वेलकम स्यू हलो एवर्यवन फाइंड यूर फायर सो लेट से स्टार्ट आई एम शुभा मिस्रा और आज हम क्लास नाइन्थ का लेक्चर नंबर टू देखेंगे जहां पर आज हम इफेक्ट आफ टमप्रेचर देखेंगे कैसे वह फेस चेंज करने हमें स्टेट चेंज करने में कैसे डमप्रेचर का रोल प्ले खरता है अब यह दख हमने मैंटर देख लिए वह यह मेंने देखा कि मैंटर क्या होता है डेकल बनाए पार्टेकल की जो प्रॉपर्टी जो ठीक सर्व चार वह हमने चालों प्रापर्टैय का ओजैम्पल हमने भी देख लिया था है ना फिर हमने तीनों स्टेटनिक सॉलिट लिक्विड गैस इनका एक कंपरेट्व स्ट्रक्चर देखा था कैसे इसको हम कंपरेट्व लिखते हैं और आपके करता है स्पॉंज भी कॉंप्रेस कर दो तब भी चेंज कर देता है तो अखिर वो कैसे सॉलिट हुआ तो हमने बताया था ना कि सॉलिट प्रपरटी और होती है कि जब आप इस्टर्नल फोर्स जो लगा है उसको जैसे ही आप हटाएंगे तो वह अपना से रिगेन कर लेगा य प्लाजमा क्या होता है वह बहुत करके देख सकते हैं आज जो हमको देखना है कि जैसे आप से कहें कि क्या मैटर अपने फेस को चेंज कर सकता है तो आपका जबाब होगा है क्यों कि अपडेखते भी हैं लिक्विद्ग में करने यह जैसे आइस आस को घरम करेंगे तो वह बहुत वाटर बनेगा फिर वाटर वेपर होता है कैसे हुआ हीटिंग से हीटिंग क्या है टंप्रेचर है ठीकला आप हेडिंग डालें कि कंग है रिय है चेंजिन इस्टेट और कि मैटर मिद्धा है तो बताओ चेंज इस्टाफ मैटर है बिल्कूल पास भूल है क्या क्या कंडिशन पहला तो है बाई changing temperature effect of change of temperature जो भी आप कहले ठीक है तिक ना temperature क्यों सकता है तो temperature आप बढ़ाओ या फिर आप temperature decrease करिए अगर आपने temperature increase किया तो यह क्या हुआ हीटिंग हुआ ठीक है ना बच्छों और अगर temperature decrease किया आपने तो यह cooling हुआ अब देखना आप हीटिंग और कुलींग से कैसे फेस्ट छेंज हो रहा है अब को देखाते देखे अगर सपोस्ट करो आपने हमने यह लिया सॉल इड obser लेड लिया सालिट बना लिक्वीट से गाइस बना ठीक है आब इस पोस्ट किलो सॉलिट क्या है है आइस है ओके बच्चों लिक्विड क्या है वाटर है और गैस क्या है वाटर के वेपर है है ठीक इतना हो गया हमारे कहाना है कि यह कैसी होगा जब आप सॉलिट को लिक्विड में और लिक्विड को गैस में कर रहे हैं यह प्रोस्ट कैसे होगा तम्प्रेचर देखो आपने क्या तम्प्रेचर चेंज में दो कंडिशन है तो इंक्रिंस करके याद डिक्रिंस करके तो अब आपको यह है सौलिट से लिक्विड क्या और है फेस चेंज हो रहा है हमारा टॉपिक है यह स्टेट आफ मैटर का चेंज इन फेज करते हैं इसको हीट करना पड़ेगा यहने कि टंपरेचर क्या हुआ लिक्वीड के लिए क्या करना पड़ेगा करना पड़ेगा थे यहां से लिक्वीड करेंगे यहां को लिक्वीड करने के लिए कूलिंग करना पड़ेगा यानिकी टंप्रेचर लेस्ट एंस अर één है सॉलिध से लिक्ड लिक्ड से गयस के लिए हिर आपसालिड से गैस के तरफ चाहिए तरह की तरफ गला रहा है तो आपको टंप्रेचर करना है यानिकी cooling करना है ठीक है ना तो हमारा टापिक था कि क्या face change कर सकता है state of matter बिल्कुल कर सकता है बही दो condition है पहला है temperature change करके दूसरा आएगा pressure change करके ठीक है ना burse आलट से यहां पे भी क्या करें गदा गरम ही तो करेंगे की निएचे करना है यानि की HERE ही ना यह ना गया यह इतना तंप्रेचर इंक्रीज का भी रोल और तंप्रेचर डिक्रीज का भी रोल हो गया अच्छा एक यह तो आपका यह भी NCRT का डियाग्राम बना हुआ है जब प्रेसर चेंज में देखते हैं हम क्या आता है उन्होंने एक मतला पूरा प्रोसेस बताया है कि जब सॉलिड से लिक् र्ण सोश करें ह ہیں अ कि अ यह लिखा गया है यहां पर सॉलिड है ठिक यहां पर गैस है और यहां पर लिक्विड हैं आपका देखिए डाइग्राम यह हैं सॉलिड से लिक्विड लिक्विड से सॉलिड सॉलिड से गैस गैस से सॉलिड लिक्विड से गैस और गैस से लिक्विड इन प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम बताएं आप सॉलिड से जब हमने लिक्विड कनवर्ट किया यानि कि आप गरम कर रहे हो हीटिंग कर रहे हो तो क्या हो रहा है यह इस घुड को याद रखने यह फ्यूिजन होगा आप। क्या है यह डिट्टन रहा है कि वकवर बन रहा है तो क्या हुआ कि सब्ली में सन अगें से सौरी डगर बन रहा है कोई चीज तो वह क्या हो गया लिपोजीशन ठीक है यह आपका इस आडिक बहुत च्राइग्राम आपको आने ही चाहिए जब तक आप इने समझेंगे कि वेपराइजिशन क्या होता है फ्यूजन क्या होता है सब्ली में संटी आप आप समझ जाएंगे और अगे आप देखेंगे जब पर होता है जब चाहिब ही स्टेट आफ मैटर चेंज होगा फेसज होगा वहां पर हीट इनेरजी आता है जिसको हम लिटिंट हम अब मतलब कि हमारे साफ साफ यह का ना था की चेंजड और सब्सक्राइब दो प्रकार से हो सकता है पहला क्या है आपने देख लिए टंपरेचर चेंज दूसरा वाई चेंजिंग अगा प्रेशर ठीक है रोग्त है थो तो यह तो व्हों तो टंपरेचर में आपने दिखा तो आपने इसके पहले वाल डाइग्राम जो हमने लिक्विट दिखा था हीट वाला और कूल वाला वह वाला हो गया एक डाइग्राम यह आपका बहुत इंपोर्टन्ट है इसको बनाई यह फिर आगे वाला हम प्रोसेस बढ़ाते हैं आप कुछ एक्जामपलिया देखने जै प्रोसे बैसे रखा जाता है और कपड़ों को बचाने के लिए जब रखा जाता है तो वह आप आप देखते हैं कुछ टाइम बाद नफिलीन का बाल गया हो जाता है है ना जबकी कहीं पानी नहीं रहता है यानिकि नफिलीन बाल तो सॉलिड है वो सॉलिड डारेक्टिली गास में चेंज हो जब आप कपड़े निकालते हो थोड़ी थोड़ी इसकी इसमेल भी आती है नैप्थिलीन बॉल की ना तो क्यों में कभी कोई लिकुड तो लगा नहीं था प्रणे पे डारेक्ट गास में चेंज हुआ है आपका बचा रहा गया था है ना तो आप कहा सकते ह यह सारी चीज़ें डारेक्ट सॉलिट से कहस में कर नट होती है यानि कि सब्ली में सन्का एक्जामपल है ठीक है अब आगे इसको लिखी फिर आगे हम बढ़ते हैं जैसे हमने अभी आप से जो डाइग्राम बनाया था सॉलिट से लिक्विड जाना लिक्विड से गैस में जाना सब में जो टमप्रेचर का रोल आया था आइस जैसे हम यह आइस हुआ आइस से आपका बना था वाटर और वाटर से बना आपका वाटर वेपर यहनि कि क्या था सॉलिट लिक्विड गैस ना यहां पर आपने क्या ल है कैसे फेस्जेंज हो गया आप जब तंप्रेचर दिया ढख है बरह सि destined signature दिया यहां करम किया अधिर कैसी हुआ क्या एक त्वाटर सिंदर की वह वाटर उपर में करोंट है तो आदो कुछ इस प्रकार से होता है ठीक है ना बहुत पास-पास होते हैं थोड़ा सा होता है गैस मे तो भाई यह वह बहुत दूर होते ह요 को जÁ इतना हमने देख लिए आप हेटिंग किये देखना रहा हो तो हीट क्या हो रहा है यह जो यहां पर आप अट्रेक्शन देख रहे बढ़ता है आपको याद होगा उमने बताया है समूल होता है बीच में मैं करते हैं घरता है होगा हर जगह होगा लगता है इसके अउसरी में कर हुँक्र है लगता है कि लेकिन हम निजे वह भी पार्टीकल का बना है चुटेट पार्टीकल का अब कैसे मुव कर रहे हो अब गर्मी दे रहा हो रहा हूं यहां से अब तो आपको आपको और किया था कि जो सॉलिट का मोवमेंट होता है वह vibration के form में होता है तो आप यहां क्या कहोंगे temperature आपने बढ़ाया तो motion बढ़ाओ यहां motion in solid case में motion क्या होता मैं यहां लिख देता हूं कि आइस में आइस में motion कैसा होता है किस form में आप बताओगे vibration के form में होता है ठीक है इसलिए हमने वहां पर यह यूज कर दिया कि आप उसको जानते रहो ठीक motion बढ़ गया temperature आपने motion बढ़ा आप motion बढ़ने से क्या होगा क्योंकि करनेटिक नर्जी करनेटिक नर्जी मतलब क्या होता है जब भी कभी कोई जाएगा इनकी बीच का फोर्स आफ एट्रेक्शन डिक्रीज होगा एंड फेज चेंजेज ठीक है न इतना ही हुआ है अब यहीं आप उन्हें सॉलिट में कहा यहीं आप वाटर में भी कहिए वाटर में क्या होगा जैसे आप टेप्रेचर दोगे सेम बात करना है आप वाटर का पाल्टिकल स्मूब करना शुरू करेंगे उनकी करनेटिक नर्जी बढ़े जाम और फेज दोगेंगे हम ने देखम करों और जो जाएगा हमने देखना तर फेस चेंज में ता देखके अब बढ़ाया कैसे ऐसे हो गया आपने कारण यह बताया मोशंबना कंट्रिक नजी बढ़ना फ्रसा फाल्टर संग्र और फेस का चींज हो जाना ठीक हृआ और हो कुलिंग करोके तो त्म्प्रेचर घठा होगे तुम्प्रेचर आपने खटा दिया तो अपने आप मोशन क्या हो जाएगा कम हो जाएगा मोशन कम हो जाएगा तो क्भाग ना जो भी मोशन तेज था उनका कंडिक नरजी वी यह उंब ऐगा गणटा आ जो फोर्स ऑपको पास आएंगे तो क्या होगा इन्ねजी तो वह कूल होगा और यहां यहां भी और फाएश-जेंज ओगा क्यों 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 कि यहां पर फोर्स आफ्रेक्शन क्या हो रहा है इंक्रीज होता जा रहा है जब आप तंप्रेचर को घुटाते जा रहा हो और आप किधर आओगे फिर वेपर से सौलिड की तरफ आते जाएंगे आप ठीक है ना सौलिड से वेपर की तरफ जा रहा है तो हिटिंग कर रहा है याद रहिए यह देखिए कि हीटिंग और कूलिंग कप करेंगे जब वेपर से आप सॉलिडिक तरफ आएंगे तो वहां पर कूलिंग का रोल प्ले करेंगा क्यों कि आपने यही तीन फैक्टर जो देखा इसी का पूरा का पूरा का इसके अंदर ठेक है ना टमपरिचर का कैसा रोल है अब देखिए आप जैसे हमने यह कहा कि इस दौरान में आप यह समझें हां पर कि हम आइस क्या हुआ है दो को सॉलिड क्या हुआ है लिक्ट में गया ना तो आप यह बताएं जब सॉलिड मेल्ट हो रहा होगा लिक्ट में बदलने वाला रहा होगा एक टाइम पर तो वह कौन सब उसको हम कहते हैं क्या मेल्टिंग पॉइंट ठीक यानि कि एक ऐसा टमपरेचर मैं लिक्ट देता हूं यहां पर melting point को आप क्या कहेंगे minimum temperature at which solid melts minimum temperature at which solid melts at atmospheric pressure यह वाल आप याद रखे atmospheric pressure जो आपका atmosphere में जो pressure उसी पर यह काम होना है ठीक है ना ठीक यानि कि minimum जैसे आपने ice लिया एक beaker में आप सबसकर आइस ले लिए आपने hitting शुरू कर दिया यह कितना temperature minimum temperature क्या है कि आप गरम करो कि यहां पर आपको reading क्या मिले था थार्मा मीटर में जिरो डिग्री संटीग्रेट यह आप पाओगे thermometer की रीटिंग में कि ice मिल्ट होना शुरू हो गया है ठीक है ना क्योंकि क्योंकि ice भी जीरो डिग्री का होता और वाटर भी जीरो डिग्री का होता है आई समझे कि water 0 दिग्री का नहीं होता होता है ठीक और अब इसमें आप क्या कहेंगे इन्टू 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 लिक्विड अब इसमें क्या कहेंगे कि मेल्टिम पॉइंट आफ आइस कितना होता है यानि कि और इक बात अब आपको अलिखा है कि मेल्टिंग पॉइंट जो हता है कि सांत Veteran को बता तो इसको अब मेंसान Pre Knowing को कि मेल्टिंग फॉइंट आफ होने क्या बताता है मेल्टिम पॉइंट पॉइंट्ष्ट सांडिक्ति अे force of attraction between them ठीक है न यानि कि अगर force of attraction ज्यादा होगा तो melting point भी ज्यादा होगा और force of attraction कम है तो melting point भी कम होगा ठीक है यह होगा melting point अब इसके बाद इसमें आप एक और जो इसका concept आगा मानलोजें आप आप अब क्या होगा लिक्वीड से वेपर बनेगा वेपर बनने वाले प्रॉसेस को बॉलिंग पॉइंट खाते हैं तो आई उसको लिखते हैं कि सेम जहां बॉलिंग पॉइंट के लिए हम क्या कहेंगे अब टंप्रेचर एड़ विच यहां सेहां की बात हो रही है कि सॉलिड से लिक्वीड के लिए हम से क्या कहा मिल्टिंग पॉइंट क्या होगा कि लिक्वीड वेपर संटू वेपर क्या टंप्रेचर एट विच हो लिक्वीड when onwards to vapor और सेम चीजाएट अट्मोस्फेरिक प्रेशर यह आपका बॉइलिंग पॉइंट होगा और बॉइलिंग पॉइंट आफ वाटर हंड्रेट दिग्री संटिग्रेट होता है जिसको आप यह कि जिरो दिग्री मतलब 273 तो 273 प्लस 100 याने कि 373 कल्विन यह होगा बॉइलिं पॉइंट आफ वाटर ठीक अब जैसे इसमें यह बात करें तो आप मिलिंग पॉइंट पॉइंट वालिंग पॉइंट दोनों समझ गहें अब एक टर्म आता है लिटेंट हीट हुइंट हुआ उसके अ लैतिन फिट्गिया हकोताय है है सिम्पली आ सिंपल वर्स में आपको बताया। हम लिटेंट मतलब होता हूं अ मतलब अनल इंड़ फिट्टि इन डाउंध फिट्स हिटिजिन अगें हीडेंभाइन फोर हमने ice to particles ले लिया यह देखिए आप ice to particles और यहां पर थर्माओमिटर लगा दे रीडिंग मेजर करने के लिए ठीक और यहां इसको से heating करिए हमने अजय फ्लेम लगा दिया हीट हो रहा है अब नगा किया जब हम minus 2 हुआ a फिर इसके बाद एक समय आएगा 0 degree centigrade ice का हो जाएगा यानि कि minus से 0 degree पहुंचचा जब 0 degree पहुंच गया ice, यानि कि यह तो minus रहुआ गा पिर जैसे आप सबसके हाँ, 0 degree हमने byा दिया 0 degree जैसे आया, यानि कि हई क्या हुआ, melting point of ice तो आप पाएंगे, जैसे थर्मा मेटर पर रिडिंग जीरो डिक्री मिल जायागा, आइस आप याशी लगाया है, यहाँ जैसे जीरो डिक्री धरा मेटर पर रिडिंग आया, तो आप देखेंगे का, आइस मिल्ट होना सुरू हो जायेगा, ठीक है ना, अब इसके बाद एक आपने क्या कि एक बर्नर लगाया एक बर्नर से आपने देखा कि जरू कर दिया इस टाइम पर आप एक नहीं आप दस नहीं कितनी बर्नर लगा दिजिए वो सारा का सारा बनर की जो हीट होगी क्या होगा आइस एब्सॉर्ब करेगा आप पिर जब भी आप टच करेंगे यहां देखेंगे आपकी रीडिंग जीरु डिगर जाये नहीं जाएगा आपके यहां पर यहां पर सौ बढ़ा दीजिए हम यह नहीं बढ़ रहा है आपको लग रहा होगा न अगर दस बरनर लगा रहा है बीस बरनर तहां पर रिडिंग बननी चाहिए थे जिलो डिग्री से बरना चाहिए था लेकिन नहीं बढ़ागा क्यों वही कारण है लेकिन वर्ट समझें आया ना ही यानिक लेटेंट एक पर प्ले रोल प्ले करता है अब यह क्या है जब आपने यह सिटम की इनर्जी नहीं बढ़ा रहा है कि तमप्रिचर बढ़ा रहा है और रिडिंग जीरो से बढ़ता जारा है यह कब तक होगा जब तक कि लास्ट पाल्टिकल आफ आइस वाटर में ना कर्मर्ट हो जाए जब तक आइस अब तक आप आएंगे कि रिडिंग जीडू तो ही डिकरी आयागा कितना बढ़ आप लगा दीजिए कोई फरक नहीं पड़ेगा क्यों क्योंकि हीडिन हीट है वो ठीक न अब ही वह हुआ क्या हीट आपने दिया हीट गिवेन इस एब्सॉर्ब्ड बाई इस पार्टिकल ठीक आइस पार्टिकल एब्सॉर्ब कर रहा है और क्या रहा है आइस पार्टिकल टू ओवर्कम फोर्स ओफ एट्रेक्शन बिट्विन देम तो चेंज इन्टू किसमें चेंज होगा वाटर में ठीक है ना यह ता बसमाज में आ गया अब जब एक कंडिशन ऐसा आ गया सपोच करो आपने यहां पर बर्न लगाया था गरम हो रहा है यह 0 डिगरी तब तक आएगा आपको रिटिंग यहां पर जब तक कि पूरा का पूरा आइस वाटर में न करूट हो जाए अब हमने कंडिशन सपोच किया चलिए पूरा का पूरा आइस जो यह था अब यह सब्सक्राइब लगा हुआ है और अब का हो गया कि सारा होल आइस सब्सक्राइब नाव इंटू वाटर अब आप यहां पर गरम हीट फ्लेम लगा है यह यह यहां पर लगा हुआ है कंडिशन है कि पूरा का पूरा आइस जब यह बार वाटर में करूट हो गया हमने कहा कि तब तक जीडिटिड आता रहेगा आप कितना फीन दर बारना लगा जाए जिसे जिक जीटिटि जीरो ही जाएगा तब तक पूरी के पूरी आईस वाटर में अकनवाटर चाहिए आप जोट हीट इसको दो गये अब वहीट क्या करेगा अब यह हो गया गया बन गया सब्केशली के घरम कर लिए गरम कर अब गया होता है कि इसके बाद आप में उ dást на हपने का सब लगा दिया यहां भी 100 बनर अब लगा दीजिए अब फिर से सारा का सारा हीट जो आप दे रहे हैं आप आएंगे कि रीडिंग हंड्रेड डिग्री संटिग्रेट ही रहेगा उसके आगे नहीं बढ़ेगा क्यों क्योंकि जितनी हीट आप दे रहे हैं अब यहां क्या लिखेंगे हीट गिवन इस अब्सक्राइब फोर्स अट्रेक्शन बिट्विन देम और कानवट इंटू वाटर वेपर पास संद्धना गया क्या लिखना इसके अंदर अब इसको लिख लोगे ना जैसे हम इसमें यह खा सकते हैं इस वाले केस में हीट है अब्सक्राइब वाटर है टू ओवर्कम है फोर्स ओफ एट्रेक्शन एंड है कानवर्ट इंटू है वेपर ठीक है ना जैसे आइस क्या था है पूरा का पूरा हीट आइस अब्सक्राइब कर रहा था एक बाचे मेल्टिंग पॉइंट आ गया जिरो डिग्री आ गय और वो पूरा हीट एब्सक्राइब किया फोर्स आफ एट्रेक्शन को करने के लिए ताकि क्योंकि हमने देखा ना आइस में क्या होता है इस प्रकार से है फोर्स अफट्रेक्शन कमजोर होगा तो यह दूर दूर होंगा लिकूट में जाएगा और लिकुट एक बार बना अब लिक्विड करेंगा फिर से आप इसको हीट कर रहे हो यहाँ आपने हीड किया यहाँ फिर से अपने फोर्स आफ्रेटराशन कम करेंगा और गैस में करूठ होगा देखिए आप सॉलिड से क्या हुआ लिक्विड बना फिर आप गरम कर रहा हो तो यह 100 डिग्री पहुंच पूछा है आप से अगर हम सॉलिड आईस और वाटर पार करें तो किसकी इनर्जी जादा होगी ओ आप यहाँ यहाँ के लिग्ली कहा पारेंगा इनर्जी आप यहीत अर्ट यहाँ यह तो तो संक्सित टोम प्वेंस सईलिग्वार करें वाटर है तो वैपर में ओकि अब इसके बाद यह देखें कि अगर हमने सर्पोश करो यह लिना प्रिका आइस था और और उने जिना बनाया भी दो laward तर भी देस्था उसकें क्या किया heat gain किया तब जाकर के वह वाटर बनाया यानि कि किसकी नढ़ी ज्यादा होगा वाटर यतिक है मौर इनर्जी इन फार्म ओफ किसके शॉलिट से लिक्विट करोठ होना क्या बोलते हैं फ्यूजन बोलते हैं इन फॉम ओफ लेटेंट हीट आफ the evolution और बाद अब क्या हूँवजाथा आइस वाटर और वेपर की बात करें तो वाटर वाटर ही आप देकोगे बास्ट ही हंडध्ड डिगरी का वाटर भी होता है और 100 degree का steam भी होता है किसकी इनर्जी जादा होगा आप खुद बताओ 100 degree का water है तो heat energy gain किया होगा यह पहले heat gain करके यह 100 degree के steam में जाएगा आप भी बताओ अगर 100 degree की steam में जा रहा है तो इसकी इनर्जी जादा होगी न more energy किस form में in form of क्योंकि liquid से इस में करूंट हो रहा है तो यह क्या हो वेपर आजएसन फाम आफ लेटेंट हीट आफ लेटेंट हीट आफ कि अगरा जेशन ठीक है ना इस लिखिए फिर आगे हम बढ़ते हैं हाँ आपने क्या देख लिया आपको फिर से मिल गाना लेटेंट आप फ्यूज़न और लेटेंट हीट आफ वेपराइज़एसन इसके इनर्जी जादा था थी ज्यादा थी क्योंकि आपने क्या देखा जब लिकूट होता है तो इसको फ्यूज़न बोलते हैं लिकुड़ जब गया समय करनवर्ट होता है तो वहांसे आप कहेंगे लेटेंट हीटाउज़न के फ में और इसको इनर्जी मिल गया वह इस्टीम बना तब जा करके और उसको यूज करते हैं यह पावर सप्लाई में ठीक है ना किती इनर्जी अब इस बात है यह दो टर्म फिर से आज आपको मिल गए है लेटेंट हीटा फ्यूज़न लेटेंट हीटा वेपराइजेशन इसी को अगर लेटेंट हीटाफ फ्यूज़न की बात करें इसको आप क्या कहेंगे फ्यूज़न का मतलब सॉलिट से लिक्विड में करवट होना है यह बात याद रखेंगे कि लिए आप याद रखें टर्म यूज होगा वह एक कीलो का यह वन केजी के लिए यूज होगा यह यहा आ कर का रहा रहा है इस वलीटिए रिचौहऑ यहां कैजी सॉडिट है है इस ठेक तो कंवर्ट वन याद रहा है वन केजीवर जरूर नहीं केजी चाहिए it quality-af छीलिक्विट और हाँ पेलिक्विट क्या है आपका वाटर है तेक कि मैं क्या कहते हैं लेटेंटेज देश्च अफ फिजिम सब्सक्राइब और आपको पता है जब भी सॉलिड लिक्विड में करण वार्ट होगा वह क्या होता है फिजन आपने यूजन वर्ट यूज कर लिया और साथ इसाथ कि मेल्टिंग कहा जाता है उसको ठीक ना एन्ड एट melting point ठीक है ना बच्चों यहाँ आपने solid लिया ice लिया था उसको liquid में convert किया तो उसको आप fusion कहते हैं और liquid को जब आप gas में convert कर रहे थो यह क्या था? vaporization था ठीक? यहाँ पर क्या होता है? melting होता है इस process मैं आप देखो solid से liquid जब convert हो रहा था आइस आप गरम कर रहे थे तो आप यहाँ यूज किया था? 0 degree centigrade melting point यूज किया था liquid जब gas में convert हो रहा है तो यहाँ पर क्या होता है और यहाँ पर क्या होता है? 100 degree यानि की boiling point ठीक है ना? आप यहाँ समझ सकते हैं अपने estimate के लिए वल्ली melting point और यहाँ पर क्या वाल्ड यूज करते हैं boiling point ठीक है न तो आइए एक जर्म और आपका जो बच रहा है latent heat of vaporization इसको कर लेते हैं जलदी से latent इसको आप खुद से लिखिए वाट राइ करिए बन जायागा आपने आप ही क्यों क्योंकि आपने देखा amount of यहाँ पर क्या है वेप्राइशन का मतलब देखो भॉजन का मतलब solid लिक्विड प्रशुटन का मतलब लिक्विड से गैस तो आपने क्या देखा रिक्वायड्ट करनुर्ण हां पालिट किसमें जा रहा था लिक्वड में जा रहा था किया क्या होगा लिक्विड गैस में जाएगा चीजिए वह ही रहेंगी छार्ण का मिल्टिंग वाइलिंग पॉइंट होगा अब यह दिखा आपको अब क्या लिखो कि यहां पे amount of energy वो तो सेम है रिक्वाइड टू है रिक्वाइड वाइड वान केजी वाटर यानि की लिक्विड कोई भी यहां भी लिक्विड क्या है वाटर टू करनवर्ट इन्टू गैस यहां गैस क्या है वाटर वेपर है ठीक है बच्चो आएट यह तो आपका रहेगा यह अट्मास्फेरिक प्रेसर और क्योंकि लिक्विड गैस में करनवर्ट हो रहा है तो वह वाइलिंग पॉइंट है एंड एट बॉइलिंग पॉइंट ठीक है ना इतना बात हो गया है क्लियर तो हो गया यह आप यहां तक आपने देख लिया इसके बाद आज आगैं आगे वाले लेक्शनल हमस्टार करेंगे कैसे आप प्रेश का एफक्त देखते और च्ünüटी मूट इसके अगारे Nobody आज में आपने में में देखा कि का कैसे वर्चेंज होने में कि हम कर सकते हैं। टम्प्रेचर और मदद से ना कि यहां हो हो सकता है temperature से कैसे हम रहा करके temperature बढ़ाने से क्या हुआ था मोशन बढ़ गया था ना सॉलिट का मोशन आप याद दखने के फॉर्म में होता है वह पास पास करते हैं तो में में आपको बताए जब भी temperature की बाता है तो आप याद दखना होता है जब भी फेस चेंज होगा उस दवरान आप आओगे कि आइस का वाटर होना है तो आइस को आप अगर हीट दे रहा हो एक बार अपने प्ילकी ऋलैकि सारी इनर्जी आइस एब्सॉर्ब करेगा अवी सब्सॉर्ब करेंगा लेकिन किसके लिए अपने भीच की Фोर्स प्राट्राहन को कंद करेंगा वह फिर सेनर्जी लेता रहेगा और अपने force of attraction को कम करेगा और वेपर में करनोट होगा और यह process कब तक होगा आप याद दखना जब तक कि last particle of ice water मेना करनोट हो जाए तब तक process रही रहेगा जितनी भी गर्मी आप देंगे सारी गर्मी वह सारा temperature लेकर के वह अपने force of attraction को कम करेगा एक बार पूरा water बने गया आप आयांगे कि temperature जो थर्मामीटर की रिटिंग वह 100 डिग्री ही रहेगा जबकि आप सोच रहे होंगे कि सेकड़ो बर्नर लगा दिया हमने 100 सा बर्नर लगा दिया तो temperature बर्ना था इसा नहीं क्यों क्यों है hidden हीट है hidden मतलब छुपी energy है वह latent heat है क्या किया उसने water ने सारी energy क को ले करके अपने फोर्स अफेटर्स हों कम किया वाटर वेपर में convert हो गया ठीक है ना तो आप यह देखिए उसमें आप दो कंडिशन देख तो सॉल्ट से लिक्वीड जाना मतलब फ्यूजन देख लिया आपने लिक्वीड से गैस का जाना मतलब वेपराजिशन देख लि यह जाद कर्चे कर्चेक लिक्वीड लिक्वीड बासर में देखिया पिर канале पता सक्केक्वीड प shining कर्के भाटर पिरें किया लिकांव यह भाया यह दूज सो रूज से भाटर, देखिए धर, देखिए ठे लिक्या रौन